तो हाई गाइस वेलकम बैक टुबाइ चैनल सो फ्रेंट्स यहाँ पर आज की इस वीडियो में जैसे कि आपने थमने में देखा 2018 के सबसे वर्ष्ट फॉन सबसे फ्लॉफ पॉन जो मार्केट में आए पर उनकी हाइव थोड़े दिन तक एक दो दिन तक बनी जही पर जैसी मा सब्सेज दोने की कोशिस कर रहे हों कि भाई मैं नया फॉन लोगा लाया फोन क्या आपके स्मार्ट फॉन में आता कहीं फरें लाइक गड़ी तो यहां पर 2018 तो आप जाने को आया और 2019 आने को आया तो यार कल 31 है क्या प्लान है आपका बताईए को मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में और क्या पता क्या आप नया फॉन लेने जा रहे हो कल के दिन में उससे पहले थोड़ी सी वीडियो को देख लिजेगा तो यहां सबसे पहला स्मार्टफोन यहां पर निकल के आता है नोक्या का 8110 तो अगर आपने फोन नहीं देखा है नोक्या का 8110 मैट्रिक्स को यह यलो कलर का एक फोन आया था बनाना फोन जिसको हम दे रहे थे ना तो यह फोर जी सपोर्ट करता था यहां पर यह भी काई उसमें चलता हो क् यहां पर यहां पर यहां पर नोक्या का 8110 जब स्मार्टफोन आया तो यह लोगों ले चोचा कि भाई 3110 आया आया है नया आया होगा कुछ तो भाई ये company ने यहाँ पे 3500 रुपे के अंदर यहाँ पे निकारा तो यार ये 2018 का पहला एक smartphone है जो नोक्य के तरब से आता है तो आपकी सबसे प्यारी company है वो यहाँ पे हो गया fail अब दूसरा smartphone यहाँ पे निकल के आता है आपकी सबसे सबसे ज़ादा प्यारी company को लेके वो है realme को लेके यह realme 1 यहाँ पे बहुत ही अच्छा smartphone था यहाँ पे 3GB 32GB आपको 9000 के अंदर मिलती थी आपको यहाँ पे helio का 360 processor देखने के मिलता था यहाँ पे media deck के साथ जो आता थ 32GB यहाँ पे हो गया फेल अब वह हुआ क्यों फेल स्नेपड़गन का 450 processor यूज किया गया है यहाँ पे helio P60 जो यहाँ पे यूज किया था realme 1 के अंदर वह भाई इससे बहुत ही बहुत ही जादा यहाँ पे अच्छा था पीछे क्रप्त को दो क्रेमरा दे जाते थे आगी स और वीडियो देखेगा अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसी एक वीडियो बनाओ कि आपको कौन से स्मार्टफोन आपको लेने चाहिए नए साल का मौका है तो कंपनी फिर से यहाँ पर आपके लिए सेल लेके आएंगी एमजन लेके आएंगी कौन कौन सी कंपनी यहाँ पर से घटिया फॉन में इसको कौनगा 2018 का क्योंकि यहाँ यहाँ पे ना आपको मीडिया टेक का हीलियो पी 22 प्रोसेसर देखने मिलता है सिर्फ 10,000 के अंदर 11,000 के अंदर और यहाँ पे उसी प्राइस के अंदर नोक्या निकाला था अपना नोक्या का 5.1 प्लस जो आपको मिलता के अंदर बहुत लोग डिसपोइंटेड हुए इस फॉन को देखके और यहाँ जैसी मार्केट में आया सोचा है इंडिया में आके धमागा करेंगे पर यह हो गए यहाँ पे फ्लॉब अब यहाँ पे चौथा स्मार्टफोन आता है यहाँ पे आप सब लोगों के लिए जि को यहाँ पे पर्पॉमेंस भी बहुत अच्छी मिलती थी तो यहाँ उसके लिए यहाँ पे लोगों ने बहुत लंबी-लंबी लाइने लगाई तो यहाँ पे आपको एक नौच दे दी गई थी और पीछे की तरह यहाँ पे आपको कैमरे में थोड़े बहुत इंप्रूमे वालों ने कह दिया यह नोट फाइब प्रो का सक्सेसर है तो भाई मैं तो इसको दिल्कुल भी यहाँ पर इनका सक्सेसर नहीं मानता हूं अगर आप रेडमी नोट 6 प्रो लेने जा रहे हैं तो भाई मत लीजिए उससे वड़िया आप रियलमी का टू प्रो ले लीजिए आप यहाँ पर रेडमी नोट 5 प्रो ले लीजिए यहाँ बिल्कुली मत लीजिएगा मैं यहाँ आपको रेक्रिमेंट करता हूं अब यहाँ बात आती है आपके इसी को कंपनी को लेखे रेडमी का MI A2 तो यहाँ पर रेडमी का MI A2 स्मार्ट फॉन था इनका यहाँ इन्हो 3,000 रुपे एक्स्ट्रा आपको देने पड़ते और यहाँ पर आपको मिलता आपका सिक्स्टी प्रोसेसर पर यहाँ पर रेडमी वालों ने इतनी बड़ी गलती कर दी या तो इस फॉन को 20,000 के अंदर निकालना था 20,000 रुपे का निकालना था और यहाँ जो रेडमी आपको उस प्राइस रेंज के अंदर आपको यहाँ पर मतलब 3,000 रुपे एक्स्ट्रा आपको यहाँ पर देते तो आपको यह फॉन मिल जाता पर लोग यहाँ पर सोच रहे हैं कि हमने रेडमी नोट फाइप प्रो क्यों ले लिया अब यहाँ पर बात आती है यार नैस स् रुपे नहीं बिल्कुल नहीं आपको 845 प्रोग यहाँ पर आपको 20,000 रुपे के अंदर 970 का क्रीन मिल जाता है आपको 16,000 रुपे के अंदर तो यहाँ आप कैसे इसको पॉसथा था भाई स्लाइडिंग मेकनिम्म उसमें स्लाइडिंग मोटर की तरफ से खुता था मोटर लगी थी अदर से अपने अगर आप कामरा उपन करते तो यहां पर वो अन हो जाता था अगर आपने आपने वीवो का नेक्स देखा होगा तो आपको यह पर पता लग जाएगा तो यह बहुत जादी मतलब मतलब बहुत ही अच्छा था यहां पर यहां पर यह फिद भी टीम कूक के अंदर भाई यह कुछ नहीं लेके आए यह सिर्फ इन्होंने अपने फॉन की कीमत बढ़ा दी एक लाग से एक लाग उन्नी सो जार रुपे इन फोन के प्राइस रग भी आ गया था आपका आइफोन का 10S 10S Max आइफोन का 10R यहां पर यहां मतलब लोगों ने सोच प्रोडेक्ट्चन अपना ज्यादा गया दिया जहां पे लोग फोन लेने भी जा रहे थे मतलब सामने से लोग कह रहे थे सब्सक्राइब देखने के लिए तो यहां पर यह तो पक्ता पक्ता फ्लॉप रहे आपके आइपॉन की तरब से आइपॉन 10R आइपॉन 10S 10S Max तो भाई यह दोस्तों को भी अगर वह फॉन लेने जा रहा है रिकमेंड में आती है वीडियो तो अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए और आप में चैनल में नहीं आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट नीचे कमेंट सेक्शन है अगर कुछ क्वेशन होगी नीचे पूछ लेजेगा और मेरे चैनल में अगर आप नहीं आए नीचे सब्सक्राइब करके उसको तवारी जैसे कि मेरी लेटेस्ट नॉटिफिकेशन आप वो टाइम मिलती रही कि नॉटिफिकेशन बैल आके नहीं हेट कर दीजिएगा प्यार से आपको टाइम जैसी वीडियो डालूंगा आपक रहसा हे आतने भाँ